शुरुबात करते हैं बड़ी खबर के साथ जो सोनभद्र से जहां पर पूरो सांसद और विधायक के खिलाप आरोप तै हुए हैं पूरो सांसद कैलाश नात यादों पर आरोप तै हुए हैं जमीन पर कबजा करने के मामले में आरोप तै किये गए हैं पूरविधायक सुनील सिंग यादो पर भी आरोप तै हुए हैं MLA Special Court ने ये आरोप तै किये हैं वन्यभाद की जमीन पर अवैत कबजे का मामला था जिसमें सांसद और पूरविधायक पर आरोप तै किये गए हैं और फोन लाइन पर हमारे से होगी रंगेश हमारे साथ जुड़ चुके हैं रंगेश क्या जानकारी आपके पास कि अमित बता दे कि यह मामला बसपा सरकार के समय कहीं है जब पूर विधायक सुनिल सिंग्यातो और पूर मंत्री और पूर सांसद कैलाक नाफ्यातो जो दोनों रिस्ते में पिता-पुत्र ही हैं और इन लोग के उपर एक मामला उस वक्त के तत्कालीन वन दरोगा रफिक अमद ने लगाया था और जहां के बाद पता चला कि वन विभाग के जमिन पर इन लोग के द्वारा अब ज़ंक से कब्जा किया गया है MPMLA कोर्ट ने कल इनका मामला तैयं कर दिया और इसमें आरुप तैयं हो गया है अब इनको सजा मिलना सुनिचित हो गया है बहुत शुक्रिया रंगे शापका मरसा जुनने के लिए और जानकारियम तो पहुचाने के लिए और एक बड़ी खबर लखनू से जहां पर केजिम्यू में कोरोना से कोहरा मचा हुआ है केजिम्यू के 40 डॉक्टर कोरोना पॉस्टिव हो गए हैं उसमें कुलपती और चिकितसा धिक्षक भी शामिल हैं वो भी कोरोना संक्रमित हो गए हैン कोरोना वैक्सीन की दोनों ।ोह ले चुके हैं सभी डॉक्टर सरजरी विभात के 20 डॉक्टर संक्रमित हुए हैं यूरोलजी विभात के 9 डॉक्टर शामिल हैं ट्रिटिकल केयर मेडिसिन में तीन डॉक्टर संक्रमित हुए हैं, अधिकतर डॉक्टर ने 25 मार्च को ही दूसरी डोज ले ली थी, उसके बावजूद सभी लोग संक्रमित हुए हैं। ट्रिटिकल केयर मेडिसिन में तीन डॉक्टर भी संक्रमित हुए हैं, अधिकतर लोगों ने 25 मार्च को ही दूसरी डोज भी ले ली हैं, उसके बावजूद ये सभी लोग कोरोना संक्रमित हुए हैं। क्यात्युक्ष का युए हैं।